नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पुट कॉल रेशियो के बारे में। तो पुट कॉल रेशियो क्या होते हैं और पुट कॉल रेशियो को देखने के लिए आपको एक मतलब नेशनल जो वेबसाइट है, एनएससी का वेबसाइट है, उसमें जाना पड़ता है, यही तो आपको सेंसिबल में जाना पड़ता है, या तो आपको ऑफस्ट्रा में जाना पड़ता है। लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसे ही आ, मतलब ब्रोकरिंग हाउस के बारे में जो आपको फ्री में दे रहे हैं और बहुत ही अच्छा ब्रोकरिंग हाउस है। तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिए और पूरा के पूरा आप कोशिश कीजिए देखने के लिए। दिखाऊंगा मैं कि कैसे आप फ्री में ये सब देख सकते हैं और उसमें क्या-क्या है, मतलब उस जो मतलब जैसे कि जेरोधा होता है, एंजल वन होता है, ऐसे ही क्या-क्या होता है। तो आप अभी तक मतलब सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कीजिए वीडियो को। तो वीडियो को लाइक करने के पहले आपको बता देता हूँ कि ये जो चैनल है ये नया है, लेकिन मैं बहुत दिन से ट्रेडिंग में हूँ तो आपको गाइड कर सकता हूँ। तो चलिए, तो पुट कॉल रेशियो के बारे में हम लोग आज जानेंगे कि पुट कॉल रेशियो क्या होते हैं। तो पहले हम लोग लिखेंगे कि put call ratio. Put call ratio में हम लोग देखते हैं कि पुट कॉल रेशियो में लिखा होता है कि क्या होता है, मतलब पुट वाई डिवाइडेड बाय आपका कॉल वाई। मतलब जो ऐसे ही आप लोग देख सकते हैं कि put Y divided by call Y, वही होता है आपको पुट कॉल रेशियो। ऐसे होते हैं। वाई क्या होता है? वाई मतलब Open interest, मतलब पुट का open interest divided by call का Open interest, वही होता है पुट कॉल रेशियो। तो ये Open interest क्या होता है? Open interest मतलब आप लोग जब कुछ बेचते हैं वही होता है Open interest, मतलब आपके पास कुछ है जो आप बेचना चाहते हैं, वही है Open interest. इसी वजह से आपको Open interest का आ, मतलब होता है कि आपके पास समझिए कि छः ठो बॉल है, मतलब सौ बॉल है, तो आप सौ बॉल किसी का बेचेंगे तो वही होगा जो आप बेचते हैं वही होता है आपको Open interest. समझिए कैसे होता है कि एक ओवर में छः छः बॉल होते हैं, तो जो बैट करता है वो भी छः बॉल खेलता है और जो बॉल करता है तो वो भी छः बॉल करते हैं। तो उसके हिसाब से Open interest क्या होता है, सिक्स डिवाइडेड बाई सिक्स, ऐसे होता है एक। एक मतलब न्यूट्रल होता है, मतलब पुट कॉल रेशियो जब एक होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं कि ये न्यूट्रल है। ऐसे ही पुट कॉल रेशियो का हम लोग काम करते हैं। तो एक पुट कॉल रेशियो बहुत ही अच्छा बेहतरीन एक सेटअप होता है और पुट कॉल रेशियो देख के बहुत सारे मतलब मार्केट कहाँ तक जा सकते हैं ये सब हम लोग देख सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से देखना, तब आपको पता चलेगा कि क्या क्या होता है पुट कॉल रेशियो देखने के बाद।
तो समझिए कि आपको पुट जो सेल कर मतलब किया है तो 5000 क्वांटिटी पुट सेल किया है किसी ने और 5000 क्वांटिटी किसी ने कॉल सेल किया है, मतलब हमारा पुट कॉल रेशियो होता है एक, जो होता है न्यूट्रल। और एक मतलब ना तो बुलिश है मार्केट ना तो बियरिश है। तो एक हम लोग समझते हैं कि ये बुलिश की तरह ही है, मतलब हम लोग बुलिश ही बोल सकते हैं। लेकिन जब PCR 1 होता है तो हम लोग इसके बोलेंगे न्यूट्रल, और जब भी PCR एक से ज़्यादा होगा तो जब भी PCR एक से ज़्यादा होगा मतलब ग्रेटर देन PCR एक होगा, तब हम बोलेंगे कि जब भी PCR एक से ज़्यादा होगा तब हम बोलेंगे कि PCR बुलिश है। समझ गया कि एक से बड़ा है तो PCR बुलिश है, मतलब मार्केट बुलिश है, PCR बुलिश नहीं तो मार्केट बुलिश है। जब भी PCR वैल्यू एक से कम होगा तब हम लोग बोलेंगे कि मार्केट बियरिश मोड में है। ऐसे ही होता है, समझे कि जब हम लोग PCR वैल्यू देखते हैं तो PCR वैल्यू हम लोग ऐसे ही देखते हैं, तो ऐसे करके PCR वैल्यू आप लोग देख सकते हैं। तो ये हो गया आपका नेचुरल, मतलब एक से ज़्यादा PCR वैल्यू है तो मार्केट बुलिश है और एक से कम है तो मार्केट बियरिश है। ऐसे करके आप, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से आप लोग मतलब देख सकते हैं कि कैसे कैसे PCR वैल्यू हम लोग देख सकते हैं। तो PCR वैल्यू आप कैसे देखेंगे, ये बात है। तो PCR वैल्यू हम लोग क्या कैसे देखेंगे, PCR वैल्यू क्या होता है, ये सब देखने के लिए आपको जाना पड़ेगा पहले आ, मतलब हमारा वेबसाइट में, मतलब जिसमें PCR दिखाता है। तो चलिए आप देखते हैं कि PCR वैल्यू हम लोग कैसे देखेंगे। तो यहाँ पे दिखा रहा है क्या कि एक 1.65 से 1.80 तक PCR है, तो मतलब ओवरबॉट जोन में मार्केट चला गया है। PCR वैल्यू जब 1.65 से 1.8 तक है मतलब ओवरबॉट जोन में, तो आप लोग यहाँ पे आप लोग सेल कर सकते हैं, सेल का अपॉर्चुनिटी आप लोग ढूंढ सकते हैं। लेकिन जब भी PCR वैल्यू कम हो जाता है, मतलब ओवर सोल्ड जोन में भी चला जाता है एक PCR वैल्यू, तब भी हमारा मतलब जब 0.65 से कम हो जाता है PCR वैल्यू, तब हम लोग बोल सकते हैं कि ओवर सोल्ड जोन में है, जो हमारा यहाँ से एक रिवर्सल आ सकता है बुलिश के तरफ। तो ऐसे ही हम लोग PCR वैल्यू देख सकते हैं।
ठीक है। तो पहले हम लोग अपस्टॉक्स में जाएंगे, अपस्टॉक्स में देखेंगे कि यहाँ पे देखिए OI, जो भी OI है सब कुछ, और अपस्टॉक्स में आप लोग का AMC जो चार्ज होता है ना तो फ्री होते हैं। तो नीचे दिया है लिंक, तो आप लोग जाके आप अपस्टॉक्स में अकाउंट खोल सकते हैं। तो अकाउंट खोल के ये देख सकते हैं, आपको कहीं पे भी जाना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ से ही आप लोग OI देख सकते हैं, PCR वैल्यू देख सकते हैं, जिसके लिए आपको अलग से एक प्लेटफॉर्म में जाना पड़ता है, अलग एक ब्रोकरेज लेंगे तो मतलब जो भी है जेरोधा में आपको सेंसिबल का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, या तो आ, मतलब एंजल वन में तो वो नहीं है। तो यहाँ पे एक ही प्लेटफॉर्म में आप लोग सब कुछ देख सकते हैं और आप लोग अपस्टॉक्स में अकाउंट खोल भी सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन एक सेटअप है। तो ये देख के आप लोग पता लगा सकते हैं कि मार्केट कहाँ से कहाँ जाएगा, और ऑप्शन जो ट्रेडर है उनके लिए तो बहुत ही बेहतरीन एक सेटअप है। तो आप लोग स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तब भी आप लोग ये यूज़ कर सकते हैं। तो मैं खुद ये यूज़ करता हूँ, देखिए मेरा मेरा ही ये अकाउंट है। तो देखिए PCR वैल्यू यहाँ पे क्या है ना, कॉल का कितना बड़ा एक आ, मतलब शॉर्ट हुआ है, कॉल का शॉर्ट, कॉल का शॉर्ट मतलब मार्केट चालीस हज़ार सॉरी चौवालीस हज़ार पाँच सौ में एक शॉर्ट हुआ है। तो चौवालीस हज़ार पाँच सौ में आप लोग देखेंगे कि इस फ्राइडे में एक बहुत ही बड़ा मतलब इस वेडनेसडे में तो बहुत ही बड़ा एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था। जब ये रेजिस्टेंस तोड़ेगा ना तो मार्केट बहुत ही बेहतरीन तरीके से जाएगा। तो यही होता है इसका एक फ़ायदा। तो इसके लिए आप लोग ये देख सकते हैं और बहुत ही बेहतरीन सेटअप है मेरे हिसाब से। और इसलिए मैं बोलता हूँ कि चौवालीस हज़ार पाँच सौ तैंतीस के बाद एक मार्केट बूम दे सकते हैं कल, तो आप लोग ये देख देख सकते हैं। तो इसका देखिए देखिए PCR वैल्यू देख के ना बहुत सारे कुछ आप लोग कर सकते हैं। तो यही शेप और शेप आपको अपस्टॉक्स में मिल जाएगा। देखिए आप कितना बेहतरीन दिया है अपस्टॉक्स में। देखिए यहाँ पे आप लोग PCR वैल्यू देखेंगे, उसके साथ साथ बैंक nifty कैसे जा, जाता है वो देखेंगे, तो आपको एक अलग से नज़रिया बदलेगा। तो आपको तो मतलब प्राइस एक्शन देखना ही पड़ेगा। प्राइस एक्शन के साथ साथ जब ये सब देखेंगे तब आपको फ़ायदा होगा। ऐसे नहीं कि प्राइस एक्शन नहीं देखते हैं, जब आप ट्रेड लेंगे तब आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड देगा, ये PCR वैल्यू है और OI वगैरह सब कुछ आपको एक कॉन्फिडेंस देगा और उसके साथ साथ कुछ सपोर्ट भी करेगा कि नहीं यहाँ पे आपको लेना चाहिए और नहीं लेना चाहिए ये सब। तो अपस्टॉक्स में जाके आप लोग अकाउंट खोल सकते हैं। अपस्टॉक्स बहुत ही बेहतरीन सेटअप है। आप लोग आ, मेरे जो लिंक है नीचे दिया हुआ लिंक है, तो उस लिंक के जरिए आप लोग खोलेंगे तो लाइफ टाइम आपको AMC चार्ज फ्री रहेगा। उसमें जाके आप लोग अकाउंट खोलेंगे तो life time AMC charge free रहेगा। उससे और क्या चाहिए आपको, life time AMC charge free मतलब एनुअल मेंटेनेंस चार्ज फ्री, और आपको डीपी चार्ज भी कम लगता है, बहुत ही कम लगता है। और अपस्टॉक्स में बहुत ही बेहतरीन सेटअप दिया है और रतन टाटा उसका इन्वेस्टर भी है। और क्या चाहिए हम लोगों का जब रतन टाटा जी इन्वेस्ट कर चुके हैं यहाँ पे। तो अपस्टॉक्स एक बेहतरीन सेटअप है। जेरोधा के बाद ही आप लोग देखते हैं कि जेरोधा के बाद जिसके पास सबसे ज़्यादा कस्टमर है और हैप्पी कस्टमर है वो है अपस्टॉक्स के पास। तो यहाँ पे देखेंगे कि मतलब ये देखिए ये होता है Option chain, Option chain का मतलब ये होता है स्ट्राइक प्राइस जो आप चौवालीस हज़ार तीन सौ के हम लोग देखेंगे। तो देखिए वहाँ पे आप लोग एक इस, इस तरफ है, दाहिने तरफ है पुट का और बाएं तरफ है कॉल का। तो आप लोग ये दोनों मतलब डिवाइडेड करेंगे तो आपको मिल जाएगा कि Put Call ratio क्या है, PCR वैल्यू क्या है। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे दिया होता है क्या PCR वैल्यू होता है, तो उससे आप लोग कैलकुलेशन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ पे लिखा है कि येस्टरडे मतलब आज, आज का कौन कौन शॉर्ट किया है और येस्टरडे शॉर्ट किसने किया है। तो ये सब ऑप्शन सेलर के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करते हैं, लेकिन ऑप्शन बायर, ऑप्शन सेलर का साइकोलॉजी सोचने के लिए ये देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, thank you, bye bye.